पंजाब कॉंग्रेस प्रमुख नव्जों से सिद्धू हताश हो गये हैं पहले तो उन्हें CM की दोड़ से बाहर कर दिया गया और अब उनके सामने अमरी सर इस्ट से चुनाब जितने का संकट पैदा हो गया है सिद्धू को हार का ऐसा डर सताने लगा है कि बाहरी लोगों से अपना परचार करा रहा है और हिंदू वोटरों को लुभाने के लिए बार बार वैश्नो देवी का चक्कर भी लगा रहा है दरसल नवजों से सिद्धू के सामने एक साथ कई चुनोतियां पैदा हो गया वे पंजाब में कॉंग्रेस का सी एम चेहरा बन जाएंगे लेकिन आखिरकार राहूल गांधी ने चरंजी सी चन्नी को पंजाब कॉंग्रेस का सी एम चेहरा घोसित कर दिया इससे सिद्धू की यवकात कम हो गई लेकिन इसके बाद सिद्धू और उनकी पतनी नवजोद कौर ने जिस तरीके से कॉंग्रेस के खिलाब बयान दिये उसके बाद तो पंजाब कॉंग्रेस के निताओं के साथ साथ राहुल गांधी भी सिद्धू से खफा हो गए इसके कारण कॉंग्रेस के निताओं ने सिद्धू से दूरी बनाना शुरू कर दिया और उन्हें अब अपनी सीट बचाने के लिए बाहरी लोगों के समर्थन की जरुवत पढ़ने लगे उनके सहयोग के लिए आमादी पार्टी के पुरु सांसद धरमवीर गांधी सामने आ सिद्धू को राजनीती से बाहर निकालने की कोशिश में माफिया भी जुटे हैं विक्रम मजिठिया पूरी तरह से अमरित्तर इस्ट हलके में डटे हैं दरमवीर गांधी के सिद्धू के लिए परचार करने और उनके बयानों से सिद्धू की मुश्किनों का अंदाजा ल बयादवी के मामलों को तुल देने और भाजपा का साथ छोड़ने से हिंदू वोटर उनके खिलाप होते जा रहे हैं जिसके कारण अब सिद्धू के सामने हार का खत्रा मन रहा है क्योंकि इस बार उनका मुकावला अकाली दल के नेताव बिक्रम सीन मजीठिया के साथ है औ जीठिया हर सिम्रत को और बादल के भाई हैं यानि बादल परिवार के सबसे करीबी और अकाली दल के दूसरे बड़े नेता हैं इसके कारण भी अकाली दल का पूरा संगठन उनके लिए जी जान से लगा हुआ है इस तरह सिद्धू के लिए एक साथ कई मोर्चे पर इशानी पैदा हो गई है जिसके कारण अमरी सर इस्ट से चुनाव जीतना ही उनके लिए सबसे बड़ी चिनोती बन गई है इससे उन्होंने अलग अलग तरकीव निकालना भी शुरू कर दिया है लेकिन उनकी मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रहे और जीद की संभाव आरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचते रहे हम से चुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कॉमेंट बॉक्स में देते रहे हमें आपके सुझाव का इंतिसार रहेगा हमारे साथ चुड़ने के लिए धन्यवाद